हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग? Jyoti Bharti khana khazana में आपका स्वागत है। शाम की चाय हो या अचानक से लग रही हो भूख या कुछ क्रिस्पी क्रंची खाने का मन करे तो बहुत ही कम सामान से, कम मेहनत से आज हम बनाकर तैयार करेंगे चावल की पापड़ी, या आप इसे राइस पापड़ी भी कह सकते हैं या फिर चावल की पपड़ी भी कह सकते हैं। इसे साउथ में कहा जाता है चकालू। तो देख लेते हैं कैसे बनाते हैं क्रिस्पी क्रंची एकदम बढ़िया वाली चावल की पापड़ी। चावल की पापड़ी बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, एक कप हमने मूंग की दाल लिया है जिसे मैंने दो घंटे पहले पहले से ही गला कर रखा था। अब मैं इसका पानी निकाल देती हूँ और देखिए इसे दो बार हमने धोकर अच्छे से साफ़ कर दिया है। तो यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है। बाउल के अंदर हम डालेंगे दो कप चावल का आटा। ये मार्केट का है आटा, लेकिन अगर आप घर पे तैयार करना चाहें तो चावल को अच्छे से धोकर सुखाकर मिक्सी में ग्राइंड कर कर चावल का आटा तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ऐड कर दी है मूंग की दाल, जो एक कप धुली हुई मूंग की दाल रखी थी वो हमने डाल दी है। साथ में हम डालेंगे इसमें दस बारह करी लीव्स। करी लीव्स को हमने पहले से काट कर रखा था, उसमें ऐड कर दिया है। साथ में हम डाल रहे हैं हरा धनिया, ये भी मैंने अच्छे से धोकर काट कर रखा था। करी हरी धनिया की कुछ पत्तियाँ ऐड कर दी हैं। साथ में एक चम्मच हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट हमने इसमें डाला। इससे हमारी पापड़ी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें चिली फ्लेक्स, ये घर के ही बने चिली फ्लेक्स हैं। आधा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे हींग, हींग से और भी पपड़ी का स्वाद बढ़ जाएगा। एक चम्मच मैंने वाइट तिल यहाँ पे लिया है, वाइट तिल बहुत ही हेल्दी होता है, इससे हमें कैल्शियम मिलेगा। अब हमने इसमें ऐड कर दिया आधा चम्मच जीरा और थ्री फोर्थ चम्मच, मतलब तीन चौथाई भाग हमने नमक लिया है। स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे तीन चम्मच मैं घी डाल रही हूँ। घी से हमारी जो पापड़ी बनने वाली है वो बहुत ही क्रिस्पी रहेगी, क्रंची बनने वाली है। तो हमारी जो चावल की पापड़ी बनने वाली है वो बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी मिलेगा, साथ में मूंग की दाल है तो प्रोटीन भी मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पर हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने एक चम्मच की सहायता से इसे सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। हमें एकदम से पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये चावल का आटा गीला हो जाएगा। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर जैसे आटा गूंथते हैं वैसे इसका आटा लगा देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड किया है और दो से तीन मिनट लगता है चावल का आटा बनकर तैयार हो जाता है। ये बहुत ही अच्छे से तैयार होगा। तो ये देख लीजिए हमारा चावल का आटा गुथ चुका है, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। और अब हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए, तब तक हमारा आटा भी सेट हो जाएगा। तो मैं ढक्कन से कवर कर कर इसे रख देती हूँ पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो चलते हैं यहाँ पर गैस पर हमने रख दी एक कढ़ाई मीडियम फ्लेम पर। इसमें हमने तेल डाल दिया, रिफाइंड ऑयल। आप जो भी पसंद करते हैं तेल वो यूज़ कर सकते हैं। तो तब तक तेल गर्म होगा हम तैयारी कर लेते हैं। तो हम चेक कर रहे हैं पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है, हमारा जो डो है बहुत ही सॉफ्ट है। तो यहाँ पर देखिए मैं हाथ पे इस तरीके से रखकर छोटे-छोटे इसके बॉल तैयार कर लूँगी। आप जिस भी साइज़ की पापड़ी बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से इस पर इस तरह की बॉल साइज़ की बना दीजिए।
तो मैंने गोल गोल छोटे छोटे बॉल तैयार कर लिए हैं, या फिर आप इसे गोले भी बोल सकते हैं या छोटी छोटी बॉल भी कह सकते हैं। तो हाथ पर ये आराम से बन जाता है, ना ही आपको तेल लगाना पड़ता है, ना ही कुछ भी आपको लगाने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही आटे से आपकी सारे गोल बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देखिए हमने सारे गोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम बनाएंगे पापड़ी। तो यहाँ पर आप बटर पेपर भी ले सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल जो पन्नी होती है, पॉलीथीन होती है, उसे मैंने अच्छे से साफ़ करके रखती हूँ। इस तरीके से चौथाई में मैंने काट के रखा हुआ है और हमने दो पन्नी ली है, तो दोनों पन्नियों पर हमने ऑयल ब्रश से ग्रीस कर दिया है, ऑयल लगा दिया थोड़ा थोड़ा। अब हमने एक गोला रखकर दूसरी पन्नी से इसे कवर कर दिया है। मैं यहाँ पे दो तरीके से आपको पापड़ी बनाना बताऊंगी। तो देखिए पहला तरीका यह है कि हमने कोई भी डब्बा या आप कटोरी ले सकते हैं, उससे इस तरीके से पन्नी के ऊपर दबा दीजिए तो आपकी जो पापड़ी है वो ईजिली बन जाएगी और जिस भी शेप में आप करना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से बन जाती है। और मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बिना टूटे पन्नी में से निकल भी जाती है। तो आपको दोनों पानी में जो पन्नी है, पॉलीथीन है, उसमें ऑयल लगाना ज़रूरी है। अब यहाँ पे तेल भी गर्म हो चुका है, तो यहाँ पे हम लो फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे और जब तक हम इसे टच नहीं करेंगे जब तक कि ये खुद से तेल से अलग ना होने लगे। यहाँ पर हमारी जो पापड़ी है वो अच्छे से फ्राई होने लगी है, तो हम लो फ्लेम पर इसे फ्राई होने देंगे एक तरफ तक। तब तक हम दूसरी जो है पपड़ी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक गोला रखकर दूसरा ऊपर से पन्नी से कवर कर दिया और हाथ से इस तरीके से फैला दिया, जैसे हम चावल के आटे के पापड़ बनाते हैं या आलू के पापड़ बनाते हैं, हाथ से ही हम इसे फैला देते हैं। तो वैसे ही हमने यहाँ पर दूसरी पपड़ी बनाकर तैयार कर ली है। ये बहुत ही आराम से बन जाती है क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो इसी तरीके से हम हाथ से या फिर आप बेलन की सहायता से भी पन्नी रखकर बेल सकते हैं। आपको इजी तरीके से पपड़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी पपड़ी है वो अच्छे से फ्राई होने लगी है, क्रिस्पी हो गई है, क्रंची हो गई है और उसका कलर भी हल्का गोल्डन कलर हो गया है। हम इसे डार्क नहीं करेंगे, केवल इसी कलर पर हम इसे निकाल देंगे। इसी तरीके से हम सारी पपड़ियाँ भी फ्राई कर लेंगे, एक एक दो दो कर कर। आप अगर ऑयल ज़्यादा डालते हैं तो आप इसमें तीन से चार पापड़ी फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने सारी पपड़ियों को एक एक करके इस तरीके से फ्राई कर दिया है और ये बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनी है। अब हम इसे एक प्लेट के अंदर निकाल देंगे। तो यहाँ पर हमने सारी पपड़ियों को देखिए फ्राई कर दिया है। ये बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनती है। मैं आपको हाथ से तोड़ कर दिखा देती हूँ, आप इसकी आवाज़ सुनिए। तो बनी है ना, देखिए हमारी क्रिस्पी क्रंची पापड़ी बहुत ही इजी और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कर सकते हैं या टमाटो सॉस से भी इंजॉय कर सकते हैं। और ये साउथ की डिश है, इसे चकालू कहा जाता है। तो हम इसे गार्निश कर रहे हैं करी पत्ते की लीफ के साथ। तो देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी बनी है। एक बार आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट्स करके बताइए आपको ये recipe कैसी लगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह की recipe आने पर सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं अगली recipe के साथ। Bye bye, take care.